इस महत्वपूर्ण कारकम में देश भर से जुड़े सभी राजपाल महोदय, लेप्रिनन गवर्नर्स, केंद्रिय मंत्रि मंडल के मेरे साथी गाण, रिजर्ब बैंक के गवर्नर, राज्यों के मुख्य सचीव, अलग-अलग इंडिस्ट्री असोशेशन से जुड़े साथी गाण, स्टार्ट अप, फिंटेक के दुनिया से जुड़े मेरे इवा साथी, बैंकों के वरिष्ट अधिकारी गाण, और मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, आज देश डिजिटल गवर्नेंस को एक नया आयाम दे रहा है, यी रुपी वाउचर देश में डिजिटल ट्रांजेक्शन को, डिबीटी को और प्रभावी बनाने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है, इससे तारगेटेड, ट्रांस्परंट और लिकेट फ्री डिलिवरी में सभी को बड़ी मदद मिलेगी, 21 वी सदी का भारत, आज कैसे आधुनिक टेकनलोजी की मदद से आगे बढ़ रहा है, टेकनलोजी को लोगों के जीवन में से जोड रहा है, इ रुपी उसका भी एक प्रतीख है, और मुझे खुशी है कि ये शुरुवात उच समय हो रही है, जब देश आजाजी के 75 वर्ष पर अम्रुत महवत्सों मना रहा है, और ऐसे समय में देश ने फिचरिस्टिक रिफॉर्म का एक और एहम कदम बढ़ाया है, साथियों, सरकार ही नहीं, अगर कोई सामान्य संसा या संगठन किसी के इलाज में, किसी की पढ़ाई में या दूसरे काम के लिए कोई मदद करना चाहता है, तो हो कैश के बजाए यी रुपी दे पाएगा, इससे सुनिश्चित होगा कि उसके द्वारा दिया गया धन, उसी काम में लगा है, जिसके लिए वो राशीर दी गई है, अभी शुरुवाती चरण में, ये योजना देश के हिल्ट सेक्टर से जुड़े बेनिफीट्स पर लागू की जा रही है, मान दीजिए, कोई और्गनाज़ेशन, सेवा भाव से, सरकार, भारत सरकार के दवारा, जो मुप्त वैक्सिन दी जा रही है, उसका लाब लेना नहीं चाहता है, लेकिन जो प्रावेट अस्पतालों में, जहां कुछ कीमत दे करके वैक्सिन चल रही हैं, उसमें देना भेजना चाहता है, अगर वो सो गरीबों को वैक्सिन लगवाने के उसकी इच्छा है, तो वो उन सो गरीबों को ई रूपी वावचर दे सकता है, ई रूपी वावचर ये सुनिश्च करेगा कि उसका इस्तेमाल वैक्सिन लगवाने में ही हो, किसी और काम में नहीं, समय के साथ इसमें और भी चीजें जूरती चली जाएगी जैसे कोई किसी के इलाज पर खर्च करना चाहता है कोई टीबी के मरीज को सही दबाओं और भोजन के लिए आर्थिक मदद देना चाहता है या फिर बच्चों को गर्बवती महलाओं को भोजन और परियावरण से जुरी दूसरी सुविधाय पहुचाना चाहता है तो इ रूपी उनके लिए बहुत मददगार साबित होगा यानि इ रूपी एक तरह से परसंद के साथ साथ परपज स्पेसिपिक भी है जिस मकसद से कोई मदद या कोई बेनिफिट दिया जा रहा है वो उसी के लिए प्रयोग होगा ये इ रूपी सुनिश्चित करने वाला है कोई अब अगर चाहेगा कि वो वृद्धास्रम में 20 नए बेड लगवाना चाहता है तो इ रूपी वावचर उसकी मदद करेगा कोई किसी छेत्र में 50 गरीबों के लिए भोजन की व्यवस्ता करना चाहता है तो इ रूपी वावचर उसकी मदद करेगा अगर कोई गौशाला में चारे की व्यवस्ता करना चाहता है तो इ रूपी वावचर उसकी भी मदद करेगा इसे अबर अगर राष्ट्रिय प्रेक्ष में देखें तो अगर सरकार द्वारा किताबों के लिए पैसा भेजा गया है अगर यूनिफॉर्म के लिए पैसा भेजा है तो उससे यूनिफॉर्म ही खरीद दी जाए अगर सब्ष्डाइस खात के लिए मदद की है तो वो खात खरीदने के लिए ही काम आए गर्बवदी महलाओं के लिए दिये गए कैश मुशे सिर्फ पोशक अहार ही खरिदा जा सके यानि पैसा देने के बाद हम उसका जो इस्तमाल चाहते हैं ये रूपी वावचर उसे सिद्ध करेगा साथियों पहले हमारे देश में कुछ लोग चाहते थे कि टेकनलोजी और वो कहते भी थे कि टेकनलोजी तो भारत तो गरीब देश है इसलिए भारत के लिए टेकनलोजी का क्या काम जब हमारी सरकार टेकनलोजी को मिशन बनाने की बात करती थी तो बहुत से राजनेता कुछ खास किसम के एक्सपर्स उस पर सवाल खड़ा करते थे लिकिन आज देश ने उन लोगों की सोच को नकारा भी है और गलत भी साबित किया है आज देश की सोच अलग है नई है आज हम टेकनोलोजी को गरीबों की मदद के उनकी प्रगती के एक टूल के रुप में देख रहे हैं आज दुनिया देख रही है कैसे भारत में टेकनोलोजी पारदर्शिता और इमानदारी ला रही है कैसे टेकनोलोजी नए अवस्वरों को पैदा करने में उन्हें गरीबों को सुलब बनाने का काम कर रही है और कैसे टेकनोलोजी सरकार और लाल फिता साही पर सामान्य मानवी की निर्भरता को कम कर रही है आप आज के ही यूनिक प्रोड़क्ट को देखिए आज हम यहां तक इसलिए पोँचे हैं क्योंकि देश ने जन्दन खातों को खोलने उन्हें मोबाइल और आधार से जोडने और जैम जैसी व्यवस्ता के लिए वर्षों महनत की है जब जैम को शुरू किया गया था तब बहुत से लोग इसके महत्व को नहीं समझ पा रहे थे लेकिन इसकी एहमियत को हमने लोग डाउन के समय देखा जब दुनिया के बड़े बड़े देश परिशान थे कि लोग डाउन में कैसे अपने गरीबों की मदद करें लेकिन भारत के पास एक पूरी व्यवस्ता तैयार थी दूसरे देश अपने यहां के पोस्ट ओफिस और बैंक खुलवा रहे थे तो वहीं भारत महिलाओं के बैंक खातों में सीधे आर्थिक मदद भेज रहा था भारत में अब तक डारेक बेनिफिट ट्रांसपर के जरिये करिब साड़े सत्रह लाग करोड रुपिये सीधे लाभारतियों के खातों में बेजे जा चुके हैं आज केंद्र सरकार तीन सो से जादा योजनाओं का लाभ डिबीटी के माद्यम से डायरेक बेनिफिट ट्रांसपर के माद्यम से लोगों तक पहुचा रही है लगबग 90 करोड देशमाचियों को इसके तहट किसीने किसी रुप में लाभ हो रहा है राशन हो, LPG गैस हो, इलाज हो, स्कॉलर्सिप हो, पैंशन हो, मजदुरी हो, गर बना ले के लिए मदद हो ऐसे अनेक लाभ डिबीटी से मिल रहे हैं PM किसान सम्मान निधी के तहट 1,35,000 करोड रुपिये सीधे किसानों के बैंक एकाउंट में पहुचाए गए हैं इस बार तो किसानों से जो गेहूं की सरकारी खरीद हुई हैं उसका लगभग 85,000 करोड रुपिये सीधा किसानों के बैंक खातों में ही ट्रास्पर किया गया है इन सारे प्रयोगों का बहुत बड़ा लाब ये हुआ है कि देश के करीब करीब पोने दो लाग करोड रुपिये से अधीक गलत हाथों में जाने से बचे हैं साथियों भारत आज दुनिया को दिखा रहा है कि टेकनोलोजी को एड़ अड़ करने में उससे जुड़ने में वो किसी से भी पीछे नहीं है इनोवेशन की बात हो सर्विस लिलिवरी में टेकनोलोजी के इस्तमाल हो भारत दुनिया के बड़े देशों के साथ मिलकर गलोबल लीडर्शिप देने की ख्रमता रखता है पिछले साथ सालों में भारत ने अपनी प्रगती को जो गती दी है उसमें टेक्नलोजी के सही इस्तेवाल की बड़ी भूमिका है आप सोचिए क्या आठ दस साल पहले किसी ने कलपना की थी कि टोल भूत पर करोडो गाड़िया बीना किसी फीजिकल ट्राजिक्शन के लेंदेन से निकलेगी आज के फास्ट्रेक्श से ये संबव हुआ है क्या आठ दस साल पहले किसी ने सोचा था कि दूर सुदूर गाउं में बैठा कोई हस्त शिल्पी अपने प्रोड़क्ट दिल्ली के किसी सरकारी दप्तर में सीधे बेच पाएगा आज जेम यानि गवर्मेंट ये मार्केट प्रेस पॉर्टल से ये मुम्किन है क्या आठ दस साल किसी पहले किसी ने सोचा था कि हमारे सर्टिफिकेट्स डॉक्यमेंट्स हर समय डिजिटली हमारी जेम में होंगे और हर जग़ एक क्लिक पर इस्तिमाल होग पाएगे आज ये डिजी लॉकर से मुम्किन है क्या आठ दस साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में MSME सेक्टर के उद्यमियों को सिर्फ 59 मिनिट में लोन एप्रू हो पाएगा आज भारत में ये भी मुम्किन है और इसी तरह आठ दस साल पहले क्या आपने सोचा था कि आप किसी काम के लिए एक डिजीटल वावतर भेजेंगे और काम हो जाएगा आठ ये भी ई रूपी के जरिये मुम्किन हो चुका है मैंसे कितने ही उदहाण आपको गिना सकता है इस महमारी के दोरान भी देश ने टेक्निक की ताकत को महसूस किया है आरोग्य सेतु एप का उदहाण भी हमारे सामने है आज ये एप सबसे ज़्यादा डाउनलोडेड एप में से एक है इसी तरह कोविन पोर्टल भी आज हमारे वेक्सिनेशन प्रोग्रेम में वेक्सिनेशन सेंटर के चैन में रेजिस्टेशन में वेक्सिन सेटिफिकेट प्राप्त करने में देश वाच्चों की बड़ी मदद कर रहा है पुरानी व्यवस्ता चल रही होती तो वेक्सिनेशन लगवाने के बाद सेटिफिकेट के लिए दोड़ना पढ़ता रहोता हुआ दुनिया के कई बड़े देशों में भी आज पेपर पर हाथ से लिख करके सर्टिफिकेट दिया जा रहा है लेकिन भारत के लोग एक क्लिक में डिजिटल सर्टिफिकेट डाउनलोड कर रहे हैं इसलिए आज भारत का कोविन सिस्टिम दुनिया के कई देशों को आकर्षित कर रहा है भारत इसे दुनिया के साथ साज़ा भी कर रहा है साथियों मुझे याद है कि चार साल पहले जब भीम एप लॉंच किया गया था तब मैंने कहा था कि वो दिन दूर नहीं जब अधिकाउज बिजनेस टांजिक्शन नोट और सिक्कों के बजाए डिजिटली होंगे तब मैंने ये भी कहा था कि इस बड़लाव से सबसे अधिक गरीबों, बंचीतों, छोटे व्यापारियों, किसानों आदिवाशियों का ससक्तिकर होगा, वो एमपावर होगे आज हम ये साक्षात अनुभव कर रहे हैं हर महिने UPI ट्रांजेक्शन के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं जुलाई महिने में 300 करोड से अधिक ट्रांजेक्शन UPI से हुए हैं जिसमें 6 लाग करोड रुपय का लेंदेन हुआ है आज चाय, जूस और फल सबजी का ठेला लगाने वाले भी इसका उप्योग कर रहे हैं वहीं भारत का रुपे काण भी देश का गवरो भड़ा रहा है सिंगापूर भुटान में भी इसे लौच किया जा चुका है आज देश में 66 करोड रुपे काण है और देश में 1000 करोड रुपिय का ट्रांजेक्शन रुपे काण से भी हो रहा है इस काण ने गरीब को भी शशक्त किया है उसे इस भावना से भरा है कि वो भी अपने पास डेवीट काण रख सकता है उसका इस्तिमाल कर सकता है साथियों टेकनलोजी कैसे गरीबों को सशक्त करती है इसका एक और उदार है PM स्वनिदी योजना हमारे देश में तो रेहडी पट्री वाले ठेला चलाने वाले भाई बहन है उनके फाइनचियल इंक्लूजन के बारे में पहले कभी नहीं सोचा गया था अपना काम आगे बढाने के लिए उन्हें बैंक से मदद मिलना असंबव था जब डिजिटल ट्रांजेक्शन की कोई हिस्ट्री ही न हो कोई डॉक्यूमेंट न हो तो बैंक से लोन लेने के लिए हमारे रेहडी पट्री वाले साथ ही पहला कदम पी नहीं बढ़ा पाते से इसी को समझते हुए हमारी सरकार ने पी एम स्वन निदी योजना की शुरुवात की आज देश के छोटे बड़े शहरों में 23 लाग से अधिक रेहडी पट्री और ठेले वालों को इस योजना के तहर मदद दी गई हैं इसी कोरोना काल में करीब करीब 2300 करोड रुपिये उन्हें दिये गए हैं ये गरीब साथी अब डिजिटल ट्रांजेक्शन कर रहे हैं और अपना लोन चुका रहे हैं यानि अब उनके लेंदेन की एक डिजिटल हिस्ट्री बन रही है PM स्वनीधी में ये व्यवस्ता की गई है कि 10,000 रुपे का पहला लोन चुकाने पर 20,000 का दूसरा लोन और दूसरा लोन चुकाने पर 50,000 का तीसरा लोन रहेडी पट्री वाले साथ्यों को दिया जाएगा आपको जानकर खुशी होगी कि आँ सेंकडो रहेडी पट्री और ठेले वाले भाई भैन अब तीसरा लोन प्राप्त करने की दिशा में आगे बट रहे हैं थातियों देश में डिजिटल इंफ्राट्रक्चर और डिजिटल ट्रांजेक्शन के लिए जो काम पिछले 6-7 वर्षों में हुआ है उसका लोहा आज दुनिया भी मान रही है विशेश कर भारत में फिंटेक का बहुत बड़ा आधार तयार हुआ है ऐसा आधार तो बड़े बड़े देशों में भी नहीं है देश वाच्यों का पॉजिटिव माइंड सेट फिंटेक्स सलुशन को एड़ाप करने की उनकी ख्यमता भी असीम है इसलिए ये आज भारत के युवाओं भारत के स्टार्ट अप इकोसिस्टिम के लिए भी बहतरीन मोका है भारत के स्टार्ट अप के लिए फिंटेक में अनेकों संभावना है साथियों मुझे विश्वाथ हैं कि यी रूपी वाउचर भी सफलता के नए अध्याय लिखेगा इसमें हमारे बैंकों और हमारे पेवेंट गेटवे का बहुत बड़ा रोल है हमारे सेंकडों प्राइवेट अस्पतालों, कॉर्पोरेट्स, उद्योजगत, एंजियोज और दूसरे संस्थानों ने भी इसको लेकर बहुत रूची दिखाई है मेरा राज्य सरकारों से भी आगरह है कि अपनी योजनाओं का सटीक और संपूनलाब सुनिश्चित करने के लिए यी रूपी का अधिक से अधिक उप्योग करें मुझे विश्वास है कि हम सभी की ऐसी ही सार्थक साजयदारी एक इमानदार और पारदर्शी ववस्ता के निर्मान को और गती देगी एक बार फिर सभी देश्वास्यों को इस बड़े रिफॉर्म के लिए बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ बहुत-बहुत शुप कामना हैं धन्यवाद